बदल जाएगा सम्विधान चुनाओ के बाद बिजेपी करेगी बदलाओ मनो जहानी किया कैसा बड़ा दावा पियम मोदी सी की बड़ी अपील दस्तावीज हमारी सहलियोतों का हमारे आरक्षन की गारंटी है अगर इस पर प्रधान मंत्री जी को कुछ करना है न तो तमाम वो लोग जिनों ने कहा है कि हम बदलेंगे हमें बावमत इसलिए दो उनको पाटे से निकाल दो और फिर संबिधान से उत्पन्य चीजों पर जिस पर पेजस्वी जी लगातार बोल रहे है नोक्री महिला सबली करन अगनिवीर को खत्म करना पुरानी वेवस्था सेना में और नेलबे में इस पर बात क्यों नहीं कर रहे है प्रधान मंत्री जी चुनाव तो इन मुद्द पर होना चाहिए ना तेश्वी आदम ने नौकरी की बात की कि एक करोण आउसकार देने की बात की लेकिन दिपक्स वह कह रहे हैं कि तेशी सीट पर चुनाब लड़ने वाले यह तैसे को साथ मैंने पहले भी आपको यह सवाल की आपके सवाल का जवाब दिया था जो पार् प्रिटिक पॉलिटिकल जो हमारा स्ट्रॉक्चर है उसका एक अभी नहीं साह जिनको इनकी समझ नहीं है उनको मैं कहूंगा टुटॉडियल लीजिए सब आएंगे सब आएंगे कहें परेशान हो रहे हैं सब आएंगे साथ साथ मुझे कमाल लगता है ना कॉंग्रेस परेशान ना आड़ जेडी परेशान ना कोई और परेशान परेशान कौन तो बिगानी शादी में अब्दुल्ला दिवाना प्रधान मंत्री लगता है जन् देश के प्रधानमंत्री के कद के अनुरूप होनी चाहिए यह तेजस्वी जी किस चीज पर बात कर रहे हैं नौकडी पर पांच लाक नौकडी 17 महिने के अंदर यह जंगल राज है तो देश में आप भी ऐसा ही जंगल राज ला देते मोदी जी आप तो ना लापा है दो करो नहीं दे दिया प्रधानमंत्री जी मतलब कि आप लोग प्रधानमंत्री जी से कोई सवाल क्यों नहीं पूछते हैं अगर ते जस्वी जी ने उनकी पालिसी पर नोकरी दे दी आपकी तो अपनी पालिसी थी देश भर में नोकरी क्यों नहीं दे दी जूट की भी एक सीमा हो जूट की एक बहुत छोटी उम्र होती है वो उम्र चली गई मुझे कमाल लगता है ना कॉंग्रेस परिशान ना अरजेडी परिशान ना कोई और परिशान परिशान कौन तो बेगानी शादी में अबदुल्ला दिवाना